हेलो गाइज, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, तो मैंने यहां पे आप लोगों को क्लास को क्या कर दिया था, एंड कर दिया था, ठीक है, सीडीपी की। तो बीच में हम लोग प्रैक्टिस सेट करने लगे थे, थोड़ा सा पेपर मेरा था उसमें भी बिजी हो गया। मैं सोचा कि पूरा सीडीपी एक बार थियोरेटिकल पोर्शन में कवर ही कर दूँ, ठीक। तो आज हम लोग समावेशी शिक्षा पढ़ेंगे, ठीक है। आप लोगों को पता होगा, जो लोग मुझसे क्लास लिए होंगे, मैंने यहीं पर क्लास छोड़ दिया था, ठीक। समावेशी शिक्षा का मतलब होता है ऐसी शिक्षा जिसमें हर तरह के बच्चे क्या करें, पार्टिसिपेट करें, चाहे विकलांग हो, चाहे सामान्य बच्चा हो, चाहे किसी तरह का बच्चा हो, सबको एक समान अवसर मिले। यानी कि इसका मतलब, इसका अर्थ क्या होता है, सभी बच्चों की शिक्षा का एक ही साथ एक ही विद्यालय में हो और समान अवसर मिले, समावेशी शिक्षा कहलाता है। मतलब हर तरह के बच्चे, किसी के साथ दुर्व्यवहार ना किया जाए, इस तरह की शिक्षा को हम लोग समावेशी शिक्षा कहते हैं। समझ में आया? ये चीज़ें थोड़ी बहुत समझ में आई, ठीक है। तो वीडियो शेयर कर दीजिएगा, इससे क्वेश्चन आता है, हंड्रेड परसेंट आता है, ठीक है। देखिए इसकी शुरुआत कब हुई, तो इसकी शुरुआत जो उन्नीस सौ चौरानवे में जो सलमानका स्पेन सम्मेलन में यूनेस्को की पहली बार बात की गई, ठीक है। बच्चे जो है, प्रत्येक बच्चे की जो चरित्रगत विशेषता, रुचियां यानी इंटरेस्ट, योग्यता मतलब स्किल व सीखने की अवधारणा मतलब लर्निंग नीड्स अनोखी है। अतः शिक्षा प्रणाली में इन विशेष विशेषताओं व आवश्यकताओं को ध्यान में रखा जाए, ठीक है। क्या किया जाए ध्यान में, तो इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। इस चीज़ को आप लोग स्पेन से याद रखिएगा, ठीक है। जो हमारे विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं का वर्गी, विशिष्ट बच्चा, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों का वर्गी classification of the children with special needs जिनको होती है, उनको देखिए कैसे शारीरिक रूप से कैसे होते हैं। जैसे हमारे अस्थि बाधित हो गए, मतलब आर्थोपोडिक हैंडीकैप्ड जिनको बोलते हैं, ठीक है। श्रवण बाधित जिनको सुनने में प्रॉब्लम होती है, दृष्टि बाधित जिनको देखने में विजुअलिटी में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। वाणी बाधित जिनको बोलने में दिक्कत होती है। इस तरह से चार भागों में उनके शारीरिक रूप से बांटा गया है, ठीक है। बौद्धिक रूप से देख लीजिए, बौद्धिक रूप से कौन कौन से हो गए, बौद्धिक रूप से जैसे एक प्रतिभाशाली बालक होते हैं जो गॉड गिफ्टेड होते हैं, जिनका आईक्यू लेवल एक सौ चालीस रहता है, ठीक है। प्रतिभाशाली बालक इनको कहते हैं, ठीक है। इससे अधिक सृजनात्मक और प्रेरणा से भरे पाठ्यक्रम को कम समय में क्या कर लेते हैं, पूरा कर लेते हैं। इसमें समस्या, समस्या क्या है, समायोजन की समस्या, मनोवैज्ञानिक असुरक्षा, कुछ समस्याएं अभी और अभियान विकास हो सकता है, ठीक है, अभियान का विकास हो सकता है। नेक्स्ट जो सृजन बालक, सृजनशील बालक होते हैं, इनको देख लीजिए कैसे होते हैं। जो सृजन, जो क्रिएटिव होते हैं, जो अपसारी चिंतन है, डाइवर्जेंट इनकी क्या होती है, सोच होती है, ये सेल्फ डिपेंड होते हैं, उच्च समायोजन क्षमता होती है, मतलब ये कहीं भी अपने आप को क्या समायोजन, आईक्यू जो जनरली एवरेज या थोड़ा सा ऊपर होती है, इनकी जो, इनका जो आईक्यू लेवल होता है इनका जनरली क्या होता है, थोड़ा सा ऊपर या एवरेज होता है। उच्च समायोजन क्षमता होती है, आत्मनिर्भर होते हैं, आप सारी डाइवर्जेंट सोच इनकी होती है, ठीक है, डाइवर्जेंट होती है, ठीक, याद हो गया। ये चीज़ों को कई तरह से सोच सकते हैं, डाइवर्जेंट का मतलब, ठीक। चलिए आगे आते हैं, जो मंद बुद्धि के बालक होते हैं, जो मेंटल, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मेंटल बालक जो है मेंटल रिलेटेड क्या होते हैं, रिटार्टेड होते हैं, वो क्या करते हैं, देखिए वो कैसे क्या करते हैं, उनको सीखने की गति क्या होती है, इनको सीखने की गति होती है, किसी चीज़ को सीखने में बड़ा समय लगता है। आप अपने क्लासरूम में देखिए या जब आप पढ़ते होंगे तो कुछ बच्चे इतने प्रतिभाशाली होते हैं, किसी चीज़ को अगर कोई टीचर समझाता है तो बहुत जल्दी वो चीज़ों को क्या कर लेते हैं, सीख लेते हैं। लेकिन उसी क्लास में कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनको सीखने में प्रॉब्लम होती है, उन्हें एक बार बताने पर अगर कोई चीज़, अगर क्वेश्चन है मैथ का ही है, x square plus three x plus two है, तो अगर कुछ बच्चे होंगे उनको आप फैक्टर सिखाएंगे तो फैक्टर को जल्दी सीख जाते हैं, लेकिन कुछ बच्चों को एक बार एक बार बताने में ही वो सीख जाएंगे, लेकिन कुछ बच्चों को दो से तीन बार लग जाता है उस चीज़ को। इस तरह के बच्चों को मंद बुद्धि बालक कहते हैं। अधिक निराशा या क्या आते हैं, हमेशा डिसअपॉइंटेड रहते हैं। जब ये किसी चीज़ को नहीं कर पाते हैं क्लास में नहीं, तो अपने आप को क्या निराशा महसूस करते हैं, ठीक है। और नए सम जो नए कॉन्सेप्ट को काफ़ी मुश्किल से सीखेंगे। जब आप नए कॉन्सेप्ट कोई लाएंगे या कोई टीचर नया कॉन्सेप्ट देगा तो उसको सीखने में उनको क्या होती है, बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, ठीक। तो समझ में आ गया मंदबुद्धि बालक क्या होते हैं। चलिए तब आगे चलें। चलिए देखिए, अधिगम असमर्थी निरोग्य बालक यानी learning disabled child, motor disorder, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में विकार, जैसे इस तरह के क्वेश्चन देखिए इस पर तो आता ही है। जैसे डिसलेक्सिया, डिसलेक्सिया का मतलब क्या होता है, डिस डिसलेक्सिया जिनको पठन पढ़ने में विकार प्रॉब्लम हो, ठीक है। वर्णमाला में क्या हो प्रॉब्लम, जैसे सोलह को क्या, जैसे सिक्सटीन आप लिखें तो इसको सिक्सटी वन पढ़ रहे हैं तो, तो ये क्या है, इनको डिस डिसलेक्सिया प्रॉब्लम है, पढ़न में विकार है, ठीक है। जैसे डब्लू लिखें तो एम पढ़ रहे हैं तो इनको दिक्कत हो रही है पठन विकार में, तो इस तरह के जो बच्चे होते हैं उनको डिसलेक्सिया की प्रॉब्लम होती है, ठीक। तो याद हो, जा, हो जाना चाहिए, इससे क्वेश्चन एक हंड्रेड परसेंट आएगा आपके एग्जाम में, कोई नहीं रोक सकता। डिसलेक्सिया, डिस्ग्राफिया, डिसकैलकुलिया, इनसे एक क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। तो ये चीज़ें ऐसी बता दी जाए, सारी चीज़ें याद, बस आपको तीन चार याद होंगी, जितने जितना होता उतना मैं यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। डिसग्राफिया, ग्राफ मतलब ग्राफ आप किस पे बनाते हैं, अपनी पेन को लिख करके, देखिए ट्रिक में बता रहा हूँ, आप ग्राफ कैसे बनाते हैं, आप ग्राफ ऐसे बनाते हैं अपने पेपर पे, किसी कोई भी ग्राफ, तो पेन और पेपर का यूज तो मतलब लेखन, तो इसका मतलब क्या होता है, लेखन प्रॉब्लम होती है। डिसग्राफ, ग्राफ का मतलब क्या होता है, लेखन से। आप ट्रिक बना लीजिए, लेखन, जहाँ लेखन संबंधी प्रॉब्लम होगी, लिखने में प्रॉब्लम होगी, वहाँ क्या होगा, डिसग्राफिया होगा। डिसकैलकुलिया, कैलकुलेशन किस में की जाती है, गणित में की जाती है। डिसकैलकुलिया, जहाँ कैलकुलेशन की दिक्कत होगी वहाँ गणितीय कौशल में क्या होती है, दिक्कत होती है। डिसफेजिया, डिसफेजिया या अफेजिया लिख के आता है कहीं कहीं, अफेजिया तो वाक्य विकार, मतलब मौखिक जब आप बोलते हैं तो आपकी आवाज़ कभी कभी रुक जाती है, फंस जाती है, ठीक, आप नहीं बोल पाते हैं, ठीक, कुछ लोगों को बोलने में दिक्कत होती है, रुक रुक हकला करके बोलते हैं, तो इस तरह के फेज उनका क्या होता है, क्लियर नहीं होता, ठीक है। फेस उनका क्या होता है, फेज, फेज जो होता है उसको बोलते हैं डिक्स डिसफेजिया, ठीक है, वाक्य विकार जो यानी कि मौखिक जो बोलने में क्या होती है प्रॉब्लम होती है उसको बोलते हैं डिसफेजिया, ठीक है, याद हो गया चारों। डिस डिसकैलकुलिया, डिसकैलकुलिया गणितीय प्रॉब्लम, डिसग्राफिया लेखन में, और डिसफेजिया जो है वो हमारा मौखिक विकार, ठीक। नेक्स्ट चलिए, डिस्प्रैक्सिया क्या होता है, डिस्प्रैक्सिया बताइए।
डिस्प्रेक्सिया मतलब बैलेंस, कोऑर्डिनेशन में समस्या, आपको किसी चीज़ को कोऑर्डिनेशन में क्या होती है, दिक्कत होती है, उसे डिस्प्रेक्सिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डिस्प्रेक्सिया। व चित्रांकन संबंधी क्या होता है, विकार होता है, ठीक है। क्या होता है, नेक्स्ट डिस्थेमिया, डिस डिस्थेमिया क्या होता है, तनाव संबंधी, आपको किसी टेंशन में है, तनाव है, इस तरह के जो विकार होते हैं उसे बोलते हैं डिस डिस्थेमिया, ठीक। डिसमॉर्फिया भ्रम संबंधित, मॉर्फ का मतलब क्या होता है, भ्रम, ठीक है, भ्रम संबंधी दिक्कत है, किसी चीज़ को आप समझ नहीं, भ्रम में है, तो उस तरह के तनाव को क्या बोलते हैं, भ्रम बोलते हैं, ठीक है। और तनाव वाला डिस्थेमिया जा रहेगा वहाँ तनाव, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा, ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, पिछड़ा बालक जो होते हैं, जो पिछड़ा बालक होता उसे सिरिल बर्ट ने अपने अध्ययन में, अध्ययन के काल में अपने से नीचे की कक्षा में कार्य करने में असमर्थ बताया, ठीक है। अपने से नीचे की कक्षा जो होती है उसमें भी कार्य करने में क्या होता है, असमर्थ होता है। ये चीज़ें बताया था कौन, सिरिल बर्ट ने, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए सामाजिक रूप से, सामाजिक रूप से मतलब किस तरह के बच्चे होते हैं, जैसे समस्यात्मक बालक होते हैं, समाज के नियमों को अस्वीकार कर, जैसे समाज में या आपके स्कूल में या कहीं भी कोई नियम बनाया गया, अब बच्चा उसको, आपके स्कूल में क्या है, कुछ बच्चे होते हैं, आप अपने ही क्लास में देख लीजिए, अपने खुद से रिलेट किया करिए, आपके स्कूल में क्या टाई बेल्ट लगा के प्रॉपरली ड्रेस में आना है, तो कुछ बच्चे क्या होते हैं टाई लगाते हैं, कुछ नहीं लगाते हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं, अब जो नियम बनाया गया वहाँ का नियम को पालन नहीं करते हैं, तो ऐसे बच्चे क्या होते हैं, समस्या का संबंध उसके व्यवहार से क्या होता है, अधिक होता है, ठीक। नेक्स्ट क्या है, बाल अपरा बाल अपराधी बालक, बाल अपराधी जो बचपन में ही क्या होते हैं, अपराध करने से चोरी करने लगते हैं, ठीक है। घर पे ही कुछ बच्चे छोटे रहते हैं, ठीक है, तो उनको कुछ खाना रहता है तो मम्मी या पापा के पॉकेट से क्या करते हैं, दस रुपये निकाल लेते हैं। तो इस तरह की इस तरह की जो चोरी होती है वो बचपन से ही उन्हें कहते हैं बाल अपराध। झूठ बोलते हैं कि हमने चोरी नहीं की, जेब काटना, अगर घर से नहीं मिल रहा है तो बाहर से करने लगते हैं, ठीक है, घर से नहीं मिल रहा तो बाहर से करने, अपराधियों के साथ रहने लगते हैं, दीवारों पर गंदी बातें लिखते हैं। तो इस तरह के बच्चे क्या होते हैं, बाल अपराधी होते हैं। जैसे वंचित वर्ग बालक, जिसे डिप डिप्रीवेड क्लास जो होते हैं, वंचित वर्ग, निम्न समुदाय से जुड़ा होगा, एस सी एस टी से, ठीक है, दूरदर्शिता की कमी होती है, ठीक है, जो बहुत ही अभी बहुत सारे हमारा जो देश से बहुत पिछड़ा हुआ है, एस सी एस टी में देखिए बहुत लोग पीछे हैं जो है, इन लोगों को भी सुधारना हम लोगों का क्या दायित्व है। आप लोग टीचर बनिएगा, इन लोगों के बच्चों को पढ़ाइएगा, ठीक है, जो झुग्गी झोपड़ी वाले बच्चों हैं, ठीक है, देखिए जा कर के बाहर निकलिए, लगता है नहीं कि हमारा देश बहुत विकासशील है, कभी निकलिए बाहर, झुग्गी झोपड़ी के पास जाइए तब समझ में आएगा कभी कैसा है। सेरेब्रम मस्तिष्क पक्षघात जो होता है उससे बहुविकार, आपके कहीं पूरा ब्रेन क्या डैमेज हो गया हो, एक हिस्से में क्या व्हील चेयर पर जीवन बिता रहे हैं, तो इस तरह के बच्चे में भी क्या होता है, इस तरह के बहुविकारों से पीड़ित होते हैं बालक, ठीक है, कहीं चोट आ गई है, इसे बोलते हैं मस्तिष्क पक्षघात, ठीक है। चलिए, स्वलीनता, स्वीलनता जिसको ऑटिज्म बोलते हैं, बार बार एक ही बात को रिपीट करेगा, ठीक है, स्वीलनता या स्वी स्वीलनता इसको बोलते हैं। सामाजिक नहीं होगा, कम होगा, मतलब खुद को एकांत में रखेगा, बार बार एक ही बात को क्या करेगा, रिपीट करेगा, ठीक है। जो बच्चे होते हैं ऑटिज्म बच्चे होते हैं इस तरह के, ठीक है, कम क्या सामाजिक नहीं होगा, कम सामाजिक होगा, आई कांटेक्ट नहीं करेगा और किसी से आई कांटेक्ट करके बातें नहीं करेगा जो ऑटिज्म में बच्चे होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अन्य विकार देख लीजिए, A D H D, A D H D याद रखिएगा, इससे ऐसे पूछता है अटेंशन डिफी डिफिसिट हाइपर एक्टिव डिस और डिसऑर्डर बोलते हैं, ठीक है, इसको याद रखिएगा, इसका फुल फॉर्म भी पूछता है, ए डी एच डी ऐसे लिख के आ जाएगा, ठीक है। तो इसका आप लोग अवधान न्यूनतम अतिक्रियता विकार, जिसको इसका मतलब होता है, मतलब ध्यान की कमी और अत्यधिक सक्रियता की बीमारी, अत्यधिक सक्रिय रहता लेकिन ध्यान की क्या रहती, कमी रहती, इसको बोलते हैं attention deficit hyper active disorder. इसका इंग्लिश में भी नाम याद रखिएगा, ठीक है। इसको भी आप P T S D, P T S D इसको भी याद रखिएगा, पोस्ट ट्रूमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, जिसमें व्यक्ति अपने साथ घटी या देखी गई घटनाओं को वर्तमान में क्या करता, प्रतिक्रिया करता है, इसको बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा इसको भी, इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं आगे, दिव्यांगजन अधिनियम, ये इससे भी क्वेश्चन पूछता है, दिव्यांगजन अधिनियम कब का है, तो 2016 का है, इसको भी याद रख लीजिएगा, ठीक है। इसको बोलते हैं right of person with disability act 2016। Next चलते हैं, ठीक, क्या क्या है इसमें देखिए, इसके अंतर्गत कौन कौन आता है, इससे भी क्वेश्चन पूछता है। पी डब्ल्यू डी एक्ट जिसको बोलते हैं 2016 विकलांग, इसमें सात मौजूदा प्रकार के जगह है, इक्कीस मौजूदा प्रकार जोड़ दिए गए हैं। तो ये निम्न प्रकार से हैं, देखिए अंधापन आ गया, कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्ति, कम दृष्टि, लोकोमोटर विकलांगता, बौद्धिक विकलांगता, या फिर जो है अगला क्या है, मस्कुलर विकलांगता, ठीक है, मस्कुलर विकलांगता, ठीक है, बेसिक बेसिक सीखने की क्षमता, भाषण और भाषा विकलांगता, हीमोफीलिया, बहरापन, ठीक है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम विकार, और ऑटिज्म स्पेक्ट्रम विकार, सुनाई सुनाई हानि, बौनापन, ठीक है, मानसिक विकार, सेरेब्रम बीमारी, जीर्ण तंत्रिका तंत्र, टोटल इक्कीस हो गई है, ठीक है, टोटल इक्कीस हो गई। मल्टीपल स्क्लेरोसिस, थैलीसीमिया, फिर का सिकल सेल रोग, सिकल सेल रोग, एसिड अटैक और पार्किंसंस रोग, टोटल छब्बीस हो गई, ठीक है। इसमें जो अगला जो है शिक्षा, शिक्षण एवं सीखने की बुनियादी प्रक्रिया जो हम लोग कल देखेंगे, ठीक है, ठीक, एक एक चीज़ को हम लोग क्या करेंगे, कवर करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपना सपोर्ट जरूर करिएगा। जितने भी विकार से चीज़ें थी इसको एक बार या दो बार देख लीजिएगा, यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएंगे, दो से तीन क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक, हर एक एग्जाम में, चाहे CTET का हो गया चाहे यूपी टेट का हो गया, ठीक है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।